हेलो दोस्तों, DRISHTI PCS चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम उत्तराखंड राज्य विशेष से संबंधित जो भी आगामी परीक्षाएं हैं उनके लिए करंट अफेयर्स तैयार करेंगे, उनको रिवाइज करेंगे, जो भी महत्वपूर्ण खबरें रही हैं उनको देखेंगे। पहले सवाल से हम आज का सेशन शुरू करते हैं। सवाल है, ऑटोमेटिक फिटनेस के नियम को अनिवार्य रूप से लागू करने के लिए राज्य में कितने फिटनेस सेंटर बनाए जाएंगे? ऑप्शन है चार, पाँच, सात या फिर दस। तो चार फिटनेस सेंटर बनाने की बात कही गई है जो ऑटोमेटेड तरीके से जो वाहन है उनको चेक करेंगे। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने केंद्रीय मोटर यान नियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन किया है। किसमें संशोधन किया है? केंद्रीय मोटर यान नियम उन्नीस सौ नवासी, कब के नियम है? उन्नीस सौ नवासी के संशोधन किया है। उसके तहत सभी भारी माल वाहन, कौन से भारी माल वाहन और भारी यात्री वाहनों की ऑटोमेटिक फिटनेस जांच एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से अनिवार्य कर दी जाएगी। तो ऐसे वाहन जो लगभग आठ साल अपना समय चल चुके हैं उनकी दो साल में एक बार, और जो इससे अधिक समय तक उपयोग किए जा चुके हैं उनकी साल में एक बार जांच किया जाना अनिवार्य होगा। तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए यानी चार। अगला सवाल, प्रदेश सरकार की ओर से हर साल कितनी महिलाओं को तीलू रतौली पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है? तीलू रतौली पुरस्कार, ऑप्शन ए इक्कीस, बाईस, तेईस या फिर चौबीस। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी तेईस महिलाओं को हर साल तीलू रतौली पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। इसके अलावा एक और सम्मान यहाँ दिया जाता है, वो है आंगनबाड़ी पुरस्कार। और आंगनबाड़ी पुरस्कार भी हर साल लगभग बाईस महिलाओं को दिया जाता है। और ये जो सम्मान है ये तीलू रतौली जी, जो कि एक वीरांगना कही जाती हैं, उत्तराखंड के अंतर्गत उनके महत्वपूर्ण कार्य रहे हैं, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए एक तरह से उनके सम्मान में इसको शुरू किया गया है। आठ अप्रैल को उनकी जयंती मनाई जाती है। तो इस पुरस्कार की चूंकि हाल ही में सरकार ने धनराशि बढ़ाने की बात कही है और इस वजह से ये चर्चा में है। इसके पहले भी इसकी धनराशि को इक्कीस हजार रुपए से बढ़ा करके इकतीस हजार रुपए किया गया था और अब इसको और भी आगे बढ़ाने की बात है। इसी तरह जो आंगनबाड़ी पुरस्कार है उसके तहत जो धनराशि थी पहले दस हजार के आसपास थी, फिर उसको बढ़ा करके इक्कीस हजार किया गया और अब उसको आगे और बढ़ाया जा रहा है। इस वजह से यह पुरस्कार अक्सर चर्चा में बना रहता है। तो आपको इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी पता होनी चाहिए। ऑप्शन सी इस सवाल से संबंधित जो बात कही गई है उसका सही जवाब है। ठीक, अगला सवाल, उत्तराखंड को छह यानी टीबी रोग मुक्त भारत अभियान में देश में कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो देश में टीबी रोग मुक्त अभियान जो चलाया गया था वह चलाया गया था 24 मार्च से 13 अप्रैल तक। तो इसके अंतर्गत उत्तराखंड को यहाँ पर दूसरा स्थान मिला है उन राज्यों की श्रेणी में जिनकी जनसंख्या पांच करोड़ से कम है। ठीक, और पहला स्थान किसको मिला है? पहला स्थान मिला है छत्तीसगढ़ को। ठीक है, तो यहाँ पर न्यूज इसके बारे में दी हुई है। इसका सही जवाब ऑप्शन बी। चलिए अगला सवाल, हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किस जिले में आयोजित बिशु मेले का शुभारंभ किया है? ऑप्शन उत्तरकाशी, देहरादून, बागेश्वर या फिर नैनीताल। तो बिशु मेले की शुरुआत की गई है उत्तरकाशी के जखोला स्थित सोमेश्वर मंदिर के अंतर्गत। ठीक, बिशु मेला अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण एक पारंपरिक मेला माना जाता है। इसकी शुरुआत महाभारत काल से जोड़ करके देखी जाती है और ऐसा माना जाता है कि महाभारत काल के समय में जो युद्ध होते थे या फिर जो युद्ध किए गए थे, खासकर किससे, तीर कमान से, तो इसको यहाँ पर प्रदर्शित किया जाता है। और इसके अंतर्गत एक समय ऐसा था जब पहले इतने ज़्यादा मनोरंजन के साधन नहीं हुआ करते थे, तब के समय में यह जो मेला है या फिर यह जो त्यौहार है, त्यौहार के रूप में इसको आयोजित किया जाता है और हिमाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड के कई सारे क्षेत्रों में इसका आयोजन किया जाता है। इसी मेले से संबंधित एक और जो आयोजन है वह है ठोडा नृत्य का। यह आयोजन भी इसी से संबंधित है। ठीक, तो लोक संस्कृति का एक बेहतरीन नमूना इसे कहा जा सकता है। ऑप्शन ए यानी उत्तरकाशी इसका सही जवाब है। चलिए अगला सवाल, पर्यावरणविद शिक्षक कल्याण सिंह रावत मैती ने किस वर्ष में पर्यावरण से जुड़े मैती आंदोलन की शुरुआत की थी? तो यहाँ पर पता चल गया कि मैती आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? कल्याण सिंह रावत मैती जी ने। अब सवाल ये है कि किस साल की थी, तो 1990 में, चौरानवे में, 1999 में या फिर सन 2000 में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने इसकी शुरुआत की थी। तो ये दरअसल उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने इसको शुरू किया था और ये आते हैं उत्तराखंड के चमोली जिले के बैनोली गांव से। इनको इसके पहले राष्ट्रपति द्वारा 26 जनवरी 2020 को पद्मश्री सम्मान भी दिया जा चुका है। तो उन्होंने पर्यावरण के क्षेत्र में जिस तरह से योगदान दिया है, पौधे लगाने की बातें कही हैं, उस लिहाज से प्रकृति प्रेमी होने की वजह से इनको इस तरह के सम्मान दिए गए हैं। और इन्होंने पर्यावरण से ही जुड़े हुए मैती आंदोलन की शुरुआत की थी उन्नीस सौ चौरानवे में और लोगों को प्रेरित किया। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी यानी उन्नीस सौ चौरानवे। अगला सवाल, राज्य में सीएसआईआर भारतीय पेट्रोलियम संस्थान यानी आईआईपी कहाँ स्थित है? ऑप्शन हरिद्वार, अल्मोड़ा, बागेश्वर या फिर देहरादून। तो कहाँ पर है? यह है देहरादून में। तो हाल ही में इसकी, इस संस्थान का तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया गया है।
कब मनाया गया? चौदह अप्रैल को। चौदह अप्रैल को और भी कई महत्वपूर्ण जयंतियां थीं, जैसे बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती, महावीर स्वामी की जयंती। तो यह जो संस्थान है यानी आईआईपी देहरादून, ये देश का एकमात्र बायोजेट ईंधन निर्माता है। इस वजह से बहुत ज़्यादा चर्चा में है या फिर बहुत महत्वपूर्ण संस्थान हो जाता है। क्या बनाता है? बायोजेट ईंधन। तो याद होगा 2018 में देहरादून से दिल्ली तक जो भारत की पहली बायोजेट ईंधन आधारित उड़ान थी, उसमें इसी बायोजेट ईंधन का प्रयोग किया गया था। तो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण संस्थान है और कई अन्य तरह के जो कार्य हैं इस संस्थान के अंतर्गत किए जा रहे हैं, उसमें जैसे वैज्ञानिक रूप से वनाग्नि, फलों सब्जियों के भंडारण, परिवहन तथा वाहनों एवं डीजल जेनसेट से होने वाले प्रदूषण की रोकथाम के लिए और उसके मैनेजमेंट के लिए भी कार्य ये करें, ऐसा मुख्यमंत्री चाहते हैं। चूंकि अभी इसका एक स्थापना दिवस मनाया गया है, इसलिए यह चर्चा में है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है, यानी देहरादून में स्थित है। अगला सवाल, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक Round-I, कौन सा? राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक Round-I में उत्तराखंड को किस श्रेणी में रखा गया है? Option front runners, achievers, aspirants, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो उत्तराखंड यहाँ पर आता है फ्रंट रनर्स की श्रेणी में। उसके बाद दो श्रेणियां और हैं इसमें, अचीवर्स की और एस्पिरेंट्स की। इसके अलावा इसमें बड़े राज्य और छोटे राज्यों के अंतर्गत भी राज्यों को रैंकिंग दी गई है। तो बड़े राज्यों में अगर हम देखें तो बड़े राज्यों में गुजरात पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर है केरल और तीसरे नंबर पर है पंजाब। छोटे राज्यों में गोवा पहले नंबर पर है, त्रिपुरा दूसरे पर है और तीसरे नंबर पर है मणिपुर। इस प्रकार से एक क्रम है। और अगर उत्तराखंड का नंबर देखा जाए तो ये फ्रंट रनर्स की श्रेणी में आता है और कैटेगरी के हिसाब से रैंक इसकी पांचवी है और कैटेगरी इसकी लार्जर स्टेट में रखी गई है, यानी बड़े राज्यों के अंतर्गत। ठीक, तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए यानी फ्रंट रनर्स। अगला सवाल, राज्य में देव संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन मसूरी, ऋषिकेश, हरिद्वार या फिर पिथौरागढ़। तो देव संस्कृति विश्वविद्यालय एक बार फिर से चर्चा में है क्योंकि इसके परिसर से एक शिवलिंग मिली थी जिसको हाल ही में raj bhavan में स्थापित किया गया है, तो इस लिहाज से यह चर्चा में आ गया है। और यह जो स्थित है कहाँ है? हरिद्वार में। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। अगर इससे संबंधित कोई सवाल बन जाए तो इसका उत्तर आपको पता होना चाहिए।
अगला सवाल, राज्य में पंचाचूली ग्लेशियर किस जिले में स्थित है? कौन सा ग्लेशियर? पंचाचूली ग्लेशियर, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण ग्लेशियर्स में से एक है। ऑप्शन है चंपावत, चमोली, उत्तरकाशी या फिर पिथौरागढ़। तो पंचाचूली जो ग्लेशियर है वो आता है पिथौरागढ़ के अंतर्गत। कुछ मान्यताएं हैं इससे संबंधित, उनको देखेंगे। तो कुमाऊं के उत्तरी भाग में स्थित पंचाचूली पर्वत दरअसल पांच पर्वत श्रृंखलाएं हैं जो लगातार लाइन से हैं। कुछ इस तरह से पांच पर्वत बने हुए हैं और उनको नंबरिंग दी गई है एक दो तीन चार पांच करके, पंचाचूली एक दो तीन चार। इनकी ऊंचाई अलग अलग स्तर पर है, अलग अलग श्रेणी की। जैसे क्रमशः अगर हम देखें एक दो तीन चार पांच के क्रम में तो 6355 पहली, 6904 मीटर दूसरी, 6312 मीटर तीसरी, 6334 मीटर चौथी और 6437 मीटर पांचवी है। इसमें अगर सबसे ऊंची देखा जाए तो हमें दिख रहा है कि दूसरी जो चोटी है, अगर हम इसे दो मान लें तो इसकी ऊंचाई 6904 मीटर है, पिथौरागढ़ में स्थित है और अलग अलग स्थानों से इसको अलग अलग रूप से देखा जा सकता है। इसके अंतर्गत एक मान्यता ये जुड़ी है कि जब पांडव महाभारत काल से ये भी जुड़ा जुड़ता है, अपने स्वर्ग की ओर जा रहे थे तो उन्होंने इस क्षेत्र में आकर के इन्हीं पांच अलग अलग श्रृंखलाओं में अपने अलग अलग चूल्हे बनाए थे। इसी वजह से इसका नाम पंचाचूली पड़ा हुआ है। तो ये एक मान्यता इससे जुड़ती है। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी यानी पिथौरागढ़ से संबंधित है। अगला सवाल, हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने उत्तराखंड के महानायक पुस्तक का विमोचन किया। यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? कौन सी पुस्तक है? उत्तराखंड के महानायक। ऑप्शन है योगेश कुमार, अजीत, राकेश नेगी या फिर ए और बी दोनों, यानी इन दोनों की बात कही गई है। जाहिर सी बात है यही सही जवाब है। योगेश कुमार और अजीत जी ने यह पुस्तक लिखी है। तो हाल ही में मुख्यमंत्री जी ने इस पुस्तक का विमोचन किया है। इसमें कुछ महत्वपूर्ण हस्तियों के नाम शामिल किए गए हैं जो उत्तराखंड के इतिहास के अंतर्गत, राजनीति के अंतर्गत या फिर अन्य तरह के जो उन्होंने योगदान दिए हैं उससे संबंधित हैं। जैसे कि कुछ का नाम ले तो पंडित बद्री दत्त पांडे, गौरा देवी, पंडित गोविंद वल्लभ पंत, गौरा पंत शिवानी, कबूतरी देवी, माधव सिंह भंडारी, शैलेश मटियानी, श्रीदेव सुमन, teelu rauteli एवं वीरचंद सिंह गढ़वाली। तो इनके बारे में जानकारी इसके अंतर्गत दी गई है। चूंकि पुस्तक महत्वपूर्ण हो जाती है इसलिए इससे संबंधित कोई भी सवाल किसी भी स्तर पर बनाया जा सकता है। तो सही जवाब इसका क्या है? ऑप्शन डी होगा इसका सही जवाब, यानी ए और बी दोनों ही लेखकों ने इसको लिखा है। तो आज के सेशन में इन सवालों को जो डिस्कस किया गया है इनको आपको एक बार रिवाइज करना है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों और सवालों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए। शुक्रिया।